हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूँ सभी अच्छे होंगे। बच्चों आज की इस वीडियो में हमें पढ़ना है suspension एंड colloidal solution के बारे में। हम जानेंगे कि suspension क्या होते हैं, colloidal solution क्या होते हैं। तो बच्चों चलो एक एक करके हम पढ़ते हैं। तो सबसे पहले हम पढ़ते हैं suspension के बारे में। suspension, कौन सी पेंशन? suspension. ओके, तो ये कोई पेंशन वेंशन नहीं होती, ठीक है। suspension पढ़ते हैं हम क्या होता है। देखो बच्चों, अगर हम आपके पास कोई सॉल्यूशन बनाते हो, जैसे कि आपने एक बीकर लिया, उस बीकर के अंदर आपने पानी डाला और उस पानी के अंदर अगर आपने फ्लावर डाल दिया, व्हीट फ्लावर वो डाल दिया, ये चौक पाउडर डाल दिया, तो क्या होगा? ये डालने के बाद जो सॉल्यूशन बना उसको क्या बोलते हैं? उसको हम बोलते हैं suspension. उसको क्या बोलेंगे हम? suspension. क्या हमने क्या लिया? हमने वाटर लिया प्लस चौक पाउडर लिया, ठीक है। जब इन दोनों को हमने मिक्स कर दिया तो क्या बना? suspension. ओके बच्चों, suspension समझ में आ गया कैसे बना? चलो इसके बारे में और बात करते हैं, ठीक है। तो बच्चों suspension की देखो क्या कैरेक्टरिस्टिक्स होती है। Characteristics of suspension, characteristics of suspension, ठीक है, क्या लक्षण होते हैं, है ना। कैरेक्टरिस्टिक मतलब लक्षण। कैसे पहचानोगे कोई सॉल्यूशन जो है आपका suspension है या ट्रू सॉल्यूशन है या फिर आपका colloidal solution है, ठीक है। देखो इससे इसलिए अगर आपने इससे पिछली वाली वीडियो नहीं देखी हो तो उसको देख लो, उसके अंदर मैंने सॉल्यूशन के बारे में बताया कि सॉल्यूशन क्या होता है, ठीक है। तो अब बात करते हैं suspension के बारे में। तो suspension की जो सबसे पहली कैरेक्टरिस्टिक्स है, सबसे पहली कैरेक्टरिस्टिक वो क्या है कि it is a heterogeneous mixture. ये क्या होता है? एक हेटेरोजीनियस मिक्सचर होता है। होमोजीनियस और हेटेरोजीनियस पता है ना कौन से होते हैं? होमोजीनियस वो होते हैं जो यूनिफॉर्म कॉम्पोजिशन हो, ठीक है, और एक ही फेस में हो, जबकि हेटेरोजीनियस कौन से होते हैं? जो यूनिफॉर्म कॉम्पोजिशन ना हो और एक से ज़्यादा फेस में एग्जिस्ट करते हों। ओके बच्चों, तो ये क्या होते हैं? होमोजीनियस सॉल्यूशन होता है, ठीक है। suspension जो होता है कैसा होता है? होमोजीनियस सॉल्यूशन होता है। दूसरी और कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है? It can be seen by, या ऐसा ना लिख के हम ये लिख सकते हैं, the particle of suspension, the particles of suspension Can be seen by naked eyes. आप उनको खुली आंखों से देख सकते हो एकदम, ठीक है। आप देख सकते हो कि जब आप सॉल्यूशन बनाओगे chalk in water, chalk powder लेना, वाटर के अंदर डालना, तो आप ऐसे देखोगे तो क्या दिखेंगे आपको, पार्टिकल जो है दिखाई देंगे, ठीक है। तो क्या आ गया कि उसके पार्टिकल्स जो होते हैं suspension वाले मिक्सचर के, उसको आप नेकेड आइज से देख सकते हो। तीसरी कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है, this size. क्यों देख सकते हो? क्योंकि the size of particles are greater than 1000 nanometer. Nanometer क्या होता है? नैनोमीटर, चलो नैनोमीटर देखते हैं बच्चों। एक नैनोमीटर जो होता है, 1 नैनोमीटर, मत हिल भाई मत हिल, 1 nanometer is equal to 10 raise की पावर -9 मीटर। अभी भी समझ में नहीं आया? 10 रेस की पावर 9 का मतलब क्या कि अगर आप 1 मीटर को 1 2 3 4 5 6 7 8 9, अब ये कितना है, ये हो गया आपका 1 बिलियन, यहां तक थाउजेंड, ये मिलियन और ये बिलियन, या हिंदी में बोले तो 1 अरब। तो क्या होगा कि 1 नैनोमीटर जो होता है वो 1 मीटर का 1 अरबवा या 1 बिलियन पार्ट होता है। 1 बिलियन पार्ट मतलब 1 अरब जितना, 1 अरबवा पार्ट है, ठीक है। 1 अरबवा पार्ट ले लो या एक, ठीक है, 1 बिलियन पार्ट मान लो, ठीक है। मतलब तो उसका साइज का जो साइज होता है पार्टिकल्स का, बच्चों क्या होता है कि जो पार्टिकल्स होते हैं अगर वो 1000 नैनोमीटर से कम के हों तो हम उनको नेकेड आई से नहीं देख सकते, अपने खुली आंखों से नहीं देख सकते, ठीक है। उसके लिए फिर हमें माइक्रोस्कोप चाहिए या फिर कुछ ना कुछ चाहिए, कुछ हमें एक्सटर्नल एपरेटस चाहिए, ठीक है। लेकिन क्योंकि suspension जो होता है, इन suspension में जो पार्टिकल का साइज जो होता है बड़ा होता है, तो इसलिए हम उसको ऐसे ही देख सकते हैं, ठीक है, नेकेड आई के थ्रू। नेक्स्ट पॉइंट क्या है, अगर आप सॉल्यूशन बना लो किसका, चौक इन वाटर का, और उसको ऐसे ही रख दो, तो थोड़ी देर बाद क्या होगा, जितने भी चौक के पार्टिकल्स हैं वो क्या हो जाएंगे, वो नीचे बैठ जाएंगे। तो लिख सकते हो the particles are settled down when the suspension Leave undisturbed, undisturbed suspension. तो पार्टिकल्स जो होंगे वो क्या हो जाएंगे, वो सेटल डाउन होंगे, वो नीचे की तरफ बैठ जाएंगे। जब उनको आप क्या कर दोगे, ऐसे ही छोड़ दोगे, क्योंकि उनके पार्टिकल का साइज क्या है, ज़्यादा बड़ा है। ज़्यादा बड़ा होने की वजह से क्या होगा, अर्थ उन पार्टिकल्स के ऊपर ना फोर्स लगाएगी और अपनी तरफ खींचेगी, तो वो पार्टिकल जो होंगे वो नीचे की तरफ बैठ जाएंगे। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट की बात कर लेते हैं। नेक्स्ट पॉइंट क्या है, पसीने बहुत आते हैं। हाँ, दे स्कैटर्ड लाइट। ठीक है, अब ये जो suspension सॉल्यूशन होता है ये क्या करता है, ये लाइट को स्कैटर करता है। स्कैटर करने का मतलब क्या हुआ कि जैसे कि आप देख सकते हो कि जब लाइट आ रही है, ठीक है, आप देख सकते हो कि क्या हो रहा है, लाइट आ रही है, ठीक है, जैसे आपने देखा कि देखो लाइट आई, सॉल्यूशन के अंदर से पास हुई और सॉल्यूशन को किसी जिस कलर की लाइट थी उसी कलर का मतलब उसके अंदर एक कलर, एक अलग से कलर आ गया, मतलब लाइट जो अंदर गई और उसके अंदर जाके क्या हो गई, लाइट फैल गई। ठीक है, और फिर लाइट थोड़ी सी पास हो गई। तो क्या हुआ कि ये लाइट को क्या कर देते हैं, स्कैटर कर देते हैं। स्कैटर क्यों कर देते हैं, क्योंकि इनका साइज, इनका पार्टिकल्स का जो साइज होता है ये देखो कितना बड़ा है। ठीक है, बड़ा होने की वजह से जब भी इस पर लाइट आती है, लाइट टकराती है और टकराने के बाद क्या हो जाती है, इधर उधर डायरेक्शन में स्कैटर्ड हो जाती है। तो इसी वजह से क्या होता है कि ये लाइट की क्या करते हैं, स्कैटरिंग करते हैं। ओके, तो क्या होगा, आपका जो सॉल्यूशन होगा जब भी आप उसमें लाइट पास करोगे तो वो सॉल्यूशन एकदम आपको ऐसा लगेगा कि उस पूरे सॉल्यूशन के अंदर लाइट है। ठीक है, समझ में आ गया। तो ये तो बात हुई हमारे suspension की। ठीक है बच्चों, समझ में आ गया। ठीक है, अब बात करते हैं हम किसकी, colloidal solution की। रब colloidal solution की, colloidal solution. ठीक है बच्चों, colloidal solution. तो colloidal solution कौन से होते हैं, चलो इसके एग्जांपल के लिए क्या लो, वही लो, एक बीकर लो, उस बीकर के अंदर पानी डालो, लेकिन अब व्हीट फ्लावर नहीं डालना, अब आपने क्या डालना है, अब आपने डालना है इसमें थोड़ी सी दो तीन बूंद जो है या तो दूध की डाल दो या फिर आप दो तीन बूंद जो है इंक की डाल दो, ठीक है। डाल दिया तो जब इसमें डाल दोगे और फिर क्या करोगे, इसमें से लाइट पास करोगे तो लाइट का जो अब आपको पाथ विजिबल होगा। अब आपको लाइट का क्या दिखाई देगा, पाथ विजिबल दिखाई देगा। तो समझ जाओ कि जिस लाइट में, जिस सॉल्यूशन में पाथ विजिबल हो वो आपका colloidal solution है। जिस सॉल्यूशन में लाइट जो है पूरे सॉल्यूशन में फैल जाए वो आपका suspension है। और जिस सॉल्यूशन में लाइट जो है दिखाई ना दे सॉल्यूशन के अंदर, सॉल्यूशन से पहले और सॉल्यूशन के बाद में, बीच में दिखाई नहीं देगी, तो उसको क्या बोलते हैं, उसको बोलते हैं हम ट्रू सॉल्यूशन, उसको बोलते हैं ट्रू सॉल्यूशन, ठीक है। तो colloidal solution क्या हो गया, इसका एग्जांपल बता दिया, ठीक है। colloidal solution को क्या करना है, few drop of milk, few drops of milk plus water, और ये बन गया आपका क्या, colloidal solution. समझ में आ गया। तो इसकी भी कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स होंगी, इनकी भी कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स होंगी। अब इनकी कैरेक्टरिस्टिक्स की बात कर लेते हैं। तो सबसे पहली कैरेक्टरिस्टिक्स है वही, it is a heterogeneous mixture, ठीक है। ये क्या होता है, हेटेरोजीनियस मिक्सचर होगा। आप लोग जीनियस हो, ये हेटेरोजीनियस है, ओके। तो ये क्या होता है, हेटेरोजीनियस मिक्सचर होता है। दूसरी चीज क्या, the size of particles are between 1 to 1000 nanometer. मतलब जो साइज होगा इनके पार्टिकल्स का वो कितना होगा, वो 1 से 1000 नैनोमीटर के बीच का होगा। थर्ड चीज क्या, तो जो थर्ड पॉइंट है, थर्ड पॉइंट क्या है कि the particles can not be seen by naked eyes. इनके पार्टिकल्स को हम नेकेड आई से नहीं देख सकते। मतलब ऐसा नहीं है कि हमने पार्टिकल्स बनाया, जैसे दूध लिया, दूध के अंदर पानी, सॉरी, जैसे कि पानी लिया, पानी के अंदर थोड़ा सा दूध डाला, और ऐसा नहीं है कि आपने दूध का ऐसा पकड़ लिया और आपको दूध का हर एक पार्टिकल दिखाई दे, ऐसा नहीं होगा, ठीक है। तो इसके पार्टिकल जो होंगे वो आप नेकेड आई से नहीं देख सकते। समझ में आ गया। फोर्थ पॉइंट क्या है, the size of particles is large enough enough to scatter beam of light, beam of light. तो देखो बच्चों क्या होगा, colloidal solution जो होगा, colloidal solution के जो पार्टिकल्स होंगे इतने बड़े तो नहीं होंगे कि हम उन्हें नेकेड आई से देख सकते हैं, अपनी खुली आंखों से देख सके, ठीक है, लेकिन इतने बड़े होंगे कि वो क्या कर सकते हैं, लाइट को स्कैटर कर सकते हैं। और जब वो लाइट को स्कैटर करेंगे तो क्या होगा, उस लाइट का पाथ दिखाई देगा। जैसे कि देखो लाइट का पाथ दिखाई दे रहा है आपको, ठीक है, ये जो लाइट का पाथ दिखाई दे रहा है ना, जो सॉल्यूशन जा रही है, सॉल्यूशन के बीचों बीच से जो लाइट का पाथ दिखाई दे रहा है, तो इसके पार्टिकल्स का साइज इतना बड़ा होता है कि ये इसका क्या होगा कि लाइट का जो है पाथ दिखाई देता है, क्योंकि ये लाइट को क्या कर देते हैं, स्कैटर कर देते हैं। जैसे कि लाइट आई, सॉल्यूशन का पार्टिकल इतना बड़ा है कि सॉल्यूशन के पार्टिकल पे वो टकराया और टकरा के क्या हो गया कि वो थोड़ा सा फैल गया, ठीक है, ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा फैल गया और हमें उसका पाथ दिखाई देने लगा। ओके बच्चों, जो फिफ्थ पॉइंट है, ठीक है, इसको हम टिंडल इफेक्ट भी बोलते हैं। अभी मैं बताता हूँ दोबारा से अच्छे से। टिंडल इफेक्ट, इसको हम टिंडल इफेक्ट भी बोलते हैं, tyndall effect. फिफ्थ पॉइंट जो है, फिफ्थ पॉइंट क्या कहता है, फिफ्थ पॉइंट कहता है the particles of colloidal solution do not settle down when left undisturbed. Okay बच्चों, मतलब अगर आपके पास सॉल्यूशन बना हुआ है, colloidal solution बना हुआ है, दूध में मतलब पानी में दूध डाल दिया हल्का सा, 2-3 बूंदे, अब आपने उसको क्या कर दिया, उसको ऐसे छोड़ दिया, तो आप 1 घंटे बाद आओ या 2 घंटे बाद आओ या उसको कितने देर भी बाद आओ, ऐसा तो है नहीं कि दूध के पार्टिकल जो होंगे वो नीचे बैठ जाएंगे, तली पे बैठ जाएंगे, ऐसा नहीं होगा ना। तो यही लिखा है कि the particles of colloidal solution do not settle down, वो आराम नीचे नहीं बैठते, अगर हम उनको अनडिस्टर्ब बिना हिलाए डुलाए उसको छोड़ दे तो भी वो नीचे नहीं बैठते। ओके बच्चों, तो ये जो थी यही थी प्रॉपर्टी किसकी, colloidal solution की, और कैरेक्टरिस्टिक्स भी यही हैं, तो इनको नोट डाउन कर लो। अगर नोट डाउन कर लिया है तो अब अगली इस पे चलते हैं। अब हमें थोड़ा टिंडल इफेक्ट की बात कर लेते हैं। रब करो इसको बच्चों, जो टिंडल इफेक्ट होता है वो भी आपका colloidal solution के अंदर ही आता है। Tyndall effect, टिंडल, टिंडे की सब्जी की याद आ जाती है टिंडल इस नाम से, ठीक है, tyndall effect। तो tyndall effect में बच्चों क्या होता है कि आपने देखा होगा, आप सो रहे हो कमरे में, ठीक है, लाइट गई हुई है, <laughs> आप उठे सुबह के टाइम और आप क्या देखते हो, कहीं खिड़की से छोटी सी लाइट आ रही है, और जब आप उस लाइट में देखते हो तो उस लाइट का आपको पाथ विजिबल दिखाई देता है। मान लो ये खिड़की है, उस लाइट का क्या दिखाई देगा आपको, पाथ विजिबल दिखाई देगा, और उस पाथ में आपको छोटे छोटे पार्टिकल जो हैं ऐसे मूव करते हुए दिखाई देते हैं, है ना। तो इसी को क्या बोलते हैं, tyndall effect. Okay, तो समझ में आ गया। तो इसको डेफिनेशन में कैसे लिखें, लिखो डेफिनेशन में, when a light is passed through a colloidal solution, then the path of light is visible. This phenomenon is known as Tyndall effect। ठीक है, तो बच्चों जब भी कोई लाइट किसी सॉल्यूशन से पास होगी, और वो सॉल्यूशन कैसा होना चाहिए, colloidal solution होना चाहिए, तो उस लाइट का जो पाथ जो है वो सॉल्यूशन के अंदर विजिबल होगा, उस लाइट का जो पाथ है वो हमें दिखाई देगा। तो इसी इफेक्ट को हम क्या कह देते हैं, इसी फिनोमिनन को हम क्या कह देते हैं कि ये क्या है, tyndall effect है। ठीक है, फिनोमिनन मतलब घटना, मतलब इसी घटना को हम क्या कह देते हैं कि tyndall effect। तो बच्चों tyndall effect के लिए ज़रूरी नहीं है कि सॉल्यूशन जो है लिक्विड में ही हो, सॉल्यूशन आपका एयर में भी हो सकता है, जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं। ठीक है, ये कहाँ का है, ये जंगल की तस्वीर है, और जंगल में से क्या हो रहा है, ठीक है, जंगल में कहीं से लाइट आ रही है और उस लाइट आने की वजह से उस लाइट का देखो पाथ विजिबल हो रहा है। ठीक है, विजिबल हो रहा है ना, तो इसी को हम क्या कह देते हैं, इसी को हम tyndall effect भी कह देते हैं। तो बच्चों आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक कर दें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दें और अपने फ्रेंड्स के संग शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। तब तक के लिए बाय बाय।